स्टूडेंट्स, मैंने आपको जो क्वेश्चंस की worksheet करने दी थी केमिस्ट्री के second chapter is matter around us pure के जो रिमेनिंग पार्ट रह गया था, जिसमें आपको concentration of a solution, saturated unsaturated solution और आपको मैंने सॉल्युबिलिटी के बारे में बताया था जिसमें, और जो सेपरेशन ऑफ मिक्सचर है उसके बारे में क्लियर किया था। तो सिर्फ उसी पोर्शन से रिलेटेड क्वेश्चंस मैंने आपको करने के लिए दिए थे। उसी की worksheet जो मैंने आपको दी थी, आज मैं उनके आंसर्स आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ। जैसे मैंने पहला क्वेश्चन दिया था, how would you separate a mixture of camphor and sand. आप कैम्फर और सैंड के मिक्सचर को किस तरह से सेपरेट करोगे? देखिए, कैम्फर एक सबलाइम है और जब भी किसी सॉलिड के साथ कोई ऐसा सॉलिड जो कि नॉन वॉलेटाइल हो, नॉन वॉलेटाइल ऐसे सब्सटेंसेस को बोला जाता है जो हीट करने पे इवेपोरेट नहीं होते हैं। तो सैंड एक नॉन वॉलेटाइल सब्सटेंस है और कैम्फर एक सबलाइम है जो हीट करने पे डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट होता है। तो इन दोनों को ही सेपरेट करने के लिए हम इस मिक्सचर को हीट करेंगे और कैम्फर हीट होने पर गैस में कन्वर्ट हो जाएगा, जिसे हम कलेक्ट कर लेंगे फनल की हेल्प से। सेटअप बिल्कुल सब्लिमेशन प्रोसेस जैसा पता बनाएँगे, जैसा कि मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में एक्सप्लेन किया था सब्लिमेशन प्रोसेस में, तो बिल्कुल वैसा ही सेटअप बना के हम कैम्फर को सेपरेट कर लेते हैं सैंड से, तो कैम्फर अलग हो जाता है और सैंड अलग हो जाती है। सेकंड क्वेश्चन है, how will you separate water from mustard oil. इस तरह के मिक्सचर को सेपरेट करने के लिए देखिए, what is chromatography, state its two applications. Chromatography एक ऐसी टेक्निक है जिसमें सॉल्वेंट में से उन सॉल्यूट के, अ, अलग करने की ये टेक्निक है जो कि बहुत कम अमाउंट में सॉल्वेंट के अंदर डिज़ोल्व होते हैं। कम अमाउंट होने की वजह से इन्हें क्रोमेटोग्राफी टेक्निक से अलग किया जाता है, जो मैंने आपको अपनी वीडियोस में एक्सप्लेन की थी। इसके टू एप्लीकेशन मतलब इसके टू यूजेस भी मैंने आपको बताए थे। एक यूज़ बताया था जो इंक होती है उसमें से डाइज को अलग करना, या इसका हम यूज़ फॉरेंसिक साइंस में करते हैं, जो स्टमक या जो ब्लैडर होता है उसमें से जो ट्रेसेस हम निकालते हैं उनमें से पॉइज़न का पता करना, तो उसमें क्रोमेटोग्राफी टेक्निक का यूज़ करते हैं। या फिर जो केमिकल रिएक्शन होती हैं जिनमें बहुत कम अमाउंट में प्रोडक्ट बनते हैं, तो हम उन रिएक्शंस में जो प्रोडक्ट हैं उनको सेपरेट करने के लिए इसका यूज़ करते हैं।
मिल्क से क्रीम को सेपरेट करने के लिए किस, कैसे मतलब किस टेक्निक का यूज़ करेंगे या कैसे हम अलग करते हैं क्रीम को मिल्क से, ये है सिक्स क्वेश्चन आपका। तो देखिए जो क्रीम है उसको मिल्क से सेपरेट करने के लिए हम यूज़ करते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन टेक्निक का, जिसमें मिल्क को हाई स्पीड पे रोटेट किया जाता है, जिससे जो क्रीम है वो लाइट होती है और वो मिल्क में ऊपर की तरफ आ जाती है और फिर उसे हम उसमें से सेपरेट कर लेते हैं। फिर जो क्रीम निकलने के बाद जो मिल्क बचता है उसको स्किम्ड मिल्क बोला जाता है। सेवेंथ क्वेश्चन है, how will you separate a mixture containing sand and sugar. Sand and sugar के का जो मिक्सचर है उसको सेपरेट करने के लिए आप कौन सी टेक्निक का यूज़ करेंगे? तो सैंड और शुगर के मिक्सचर को अलग करने के लिए हम यूज़ करेंगे सॉल्वेंट का। मैंने आपको बताया था by using suitable solvent technique का यूज़ करके हम इस मिक्सचर को सेपरेट करेंगे। तो सैंड और शुगर में से सिर्फ शुगर ही वाटर में डिज़ोल्व हो पाती है, तो इसीलिए हम इन दोनों को आ, मतलब इस मिक्सचर को हम वाटर में डालेंगे, फिर शुगर जो है वो वाटर में डिज़ोल्व हो जाएगी। उसके बाद हम इस मिक्सचर को फ़िल्टर पेपर से फ़िल्टर कर लेंगे, जिसमें सैंड जो है वो हमें एज अ रेजिड्यू मिलेगी और जो शुगर है वो वाटर के साथ फ़िल्टर पेपर को क्रॉस करके निकल जाएगी। उसके बाद हमें जो फिल्ट्रेट मिलेगी, इस फिल्ट्रेट को हम एवेपोरेट करेंगे, जिससे वाटर जो है वो एवेपोरेट होके निकल जाएगा और बचेगी क्या, सिर्फ शुगर। तो इस तरह से हम इस मिक्सचर में से शुगर और सैंड को अलग कर लेंगे। लास्ट जो टेक्निक है, why is crystallization a better technique than evaporation. Crystallization evaporation के कंपैरिजन में एक अच्छी टेक्निक क्यों है? तो देखिए ये इसलिए अच्छी है क्योंकि एक तो जो कुछ सॉलिड्स होते हैं जैसे शुगर या जो अदर सॉलिड्स होते हैं, शुगर के अलावा भी हैं ऐसे कुछ सॉलिड्स जो कि ज़्यादा बिल्कुल मतलब एवेपोरेशन जो होता है उनका, अगर वो ड्राइनेस तक किया जाएगा तो वो चार्ड हो जाते हैं, मतलब वो जल जाते हैं, जलना स्टार्ट कर देते हैं, जिस वजह से जो हम सॉलिड उसमें से गेन करना चाहते हैं, मतलब जो सॉलिड हमें मिलना चाहिए उससे वो हम हमें नहीं मिल पाता है। तो इसीलिए क्रिस्टलाइजेशन टेक्निक का यूज़ किया जाता है। और जो एवेपोरेशन टेक्निक है उसमें अगर कोई भी सॉल्युबल इम्प्योरिटी भी है वो भी हमें सॉलिड के साथ ही मिलती है, लेकिन क्रिस्टलाइजेशन में ऐसा नहीं होता है। क्रिस्टलाइजेशन में हमें क्रिस्टल्स मिलते हैं, वो भी प्योर सॉलिड के, तो इसीलिए क्रिस्टलाइजेशन टेक्निक जो है वो एवेपोरेशन से बेटर टेक्निक है।
ये आपके सारे यहाँ मैंने एट क्वेश्चन जो हैं वो आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं, इन्हें आप अच्छे से सॉल्व करिए, लिखिए और जल्दी से जल्दी मुझे सेंड करिए। और ये क्वेश्चन जो हैं वो इम्पोर्टेंट हैं, इसी तरह के क्वेश्चन आपके टेस्ट में भी आने वाले हैं, तो आप इन्हें अच्छे तरह से प्रिपेयर करें। मैंने ये worksheet आपको इसलिए करने दी थी जिससे आप एक एग्जाम्पल आपको मिल सके कि किस टाइप से क्वेश्चन आपके टेस्ट में आएँगे या आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं। तो आप इन क्वेश्चंस को अच्छे से तैयार करें और जितना रिमेनिंग पार्ट है चैप्टर का टेस्ट के लिए उसे अच्छे से प्रिपेयर करें। और अगर कोई भी उससे रिलेटेड डाउट है तो आप मुझसे क्लियर करें। Thank you. मैंने आपको बताया था सेपरेटिंग फनल का यूज़ करके हम इन्हें अलग कर सकते हैं, क्योंकि ये इमिसिबल लिक्विड्स हैं दोनों और इसीलिए हम सेपरेटिंग फनल का यूज़ करेंगे। देखिए, जब हम इसे मिक्सचर को सेपरेटिंग फनल में फिल करेंगे तो मस्टर्ड ऑयल जो है वो वाटर से लाइट है, इसीलिए जो वाटर है उसकी लेयर नीचे की तरफ बनेगी और मस्टर्ड ऑयल की लेयर वाटर के ऊपर बनेगी। तो पहले हम वाटर को अलग कर लेंगे, फिर हम मस्टर्ड ऑयल को अलग कर लेंगे। थर्ड क्वेश्चन है 9.72 gram of potassium chloride dissolves in 30 gram of water at 70 degree Celsius. 9.72 gram potassium chloride 30 gram water में डिजोल्व किया जाता है at 70 degree Celsius temperature. Calculate the solubility of potassium chloride at that temperature. इसी टेम्परेचर पर आपको पोटेशियम क्लोराइड की सॉल्युबिलिटी बतानी है। तो देखिए, सॉल्युबिलिटी की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग सॉल्युबिलिटी निकाली जाती है 100 ग्राम ऑफ वाटर में या 100 ग्राम ऑफ सॉल्वेंट में। तो यहाँ पे 30 ग्राम में अमाउंट दी हुई है, आप कितने में निकालोगे, 100 ग्राम में निकालोगे। तो इसका सॉल्यूशन इस तरह से करेंगे, 30 ग्राम वाटर में अमाउंट पोटेशियम क्लोराइड की होगी 9.72 ग्राम और 1 ग्राम में कितनी होगी 9.72 अपॉन 30 ग्राम, 100 ग्राम में कितनी होगी 9.72 इंटू 100 अपॉन 30। डिवाइड लगा के हमारे पास आंसर आ जाएगा 32.4 ग्राम। ये निकल के आ गई सॉल्युबिलिटी पोटेशियम क्लोराइड की in water at 70 degree Celsius temperature. Next question है आपका, what will happen if a saturated solution is heated and cooled. क्या होगा जब हम किसी सैचुरेटेड सॉल्यूशन को गर्म करेंगे या फिर ठंडा करेंगे। तो ये मैंने आपको अपनी वीडियो में भी एक्सप्लेन किया था, मैं यहाँ दोबारा एक्सप्लेन कर रही हूँ। सैचुरेटेड सॉल्यूशन को हीट करने पर वो अनसैचुरेटेड बन जाता है, क्योंकि जो सैचुरेटेड सॉल्यूशन होते हैं उसमें जो सॉल्यूट है उसकी अमाउंट डिज़ोल्व होना बंद हो जाती है, लेकिन उसे हीट करने पर सॉल्यूट और डिज़ोल्व होना स्टार्ट कर देता है, इसीलिए सैचुरेटेड सॉल्यूशन कन्वर्ट हो जाता है किसमें, अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन में। और जब हम सैचुरेटेड सॉल्यूशन को ठंडा करते हैं तो ठंडा करने पर क्या होता है, जो एक्स्ट्रा अमाउंट है उस टेम्परेचर पर सॉल्यूट की, वो सैचुरेटेड सॉल्यूशन में से क्रिस्टल की फॉर्म में अलग हो जाती है।